ओम नमः शिवाय, आप सभी का स्वागत है। मित्रों, आज हम बात करेंगे वृश्चिक राशि के बारे में। आने वाले अगले चार दिन 10 तारीख गुरुवार से 13 तारीख रविवार तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। मित्रों, हमारा Rashifal चंद्र राशि पर आधारित है। यह समय आश्विन मास के कृष्ण पक्ष का समय है और वृश्चिक राशि वालों के लिए बेहद खास है, लेकिन एक दिन आपको थोड़ी सावधानी रखनी होगी। चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं 10 तारीख गुरुवार की। 10 तारीख गुरुवार को अष्टमी तिथि रहेगी। दोपहर तक रोहिणी नक्षत्र, उसके बाद मृगशीर्षा नक्षत्र प्रारंभ होगा। इस दिन चंद्रमा वृषभ राशि से गोचर करेंगे। दिन में चंद्रमा का नक्षत्र और सायंकाल में मंगल का नक्षत्र रहने वाला है। दिन की शुरुआत ही आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतरीन होने वाली है। गुरुवार के दिन पूजा पाठ में, धर्म आध्यात्म में आपकी रुचि रहेगी। इस दिन आपको अपनों की अत्यधिक चिंता रहेगी। अपनों का अच्छे से ख्याल आप रख पाएंगे। परिवार में सुख शांति बनते हुए दिखाई देगी। नए लोगों के संपर्क में आप आएंगे। आपके ज्ञान में वृद्धि होगी। जन्म स्थान से, दूर स्थल से शुभ समाचार इस दिन मिलने वाले हैं। इस दिन नौकरी के हालात अच्छे रहेंगे। आगे बढ़ने के बहुत से मौके आपको मिलेंगे। व्यापार कारोबार में धन लाभ होगा। शाम के समय में रुका हुआ धन मिलने की उम्मीद होगी। समय आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ रहने वाला है। मान सम्मान में इजाफा होगा। शिक्षा में लाभ की प्राप्ति होगी। प्रेम संबंधों में भी प्यार और विश्वास बना रहेगा। बात करें 11 तारीख शुक्रवार की, इस दिन नवमी तिथि रहेगी। दिन में मृगशीर्षा नक्षत्र, सायंकाल में आद्रा नक्षत्र रहेगा। चंद्रमा मिथुन राशि से गोचर करेंगे। दिन में मंगल का नक्षत्र और सायंकाल में राहु का नक्षत्र रहने वाला है। वृश्चिक राशि वालों, इस दिन दिन की शुरुआत आपके लिए शुभ होने वाली है। आपके स्वभाव में तेजी बनी रहेगी, लेकिन बोलचाल इस दिन बिगड़ सकती है। इस दिन आपको क्रोध करने से बचना है। हर काम को आप शीघ्रता से निपटाने का प्रयास करेंगे। आपके अधूरे काम भी बनते हुए दिखाई देंगे, लेकिन दिन के समय में परिवार में वाद विवाद करने से बचें। शाम के समय में आपको कुछ विशेष सावधानी रखनी है। सायंकाल में खर्चों पर आपको रोक लगाकर चलना चाहिए। अपनी सोच को नियंत्रित रखना होगा। अनावश्यक खर्चों से बचें। अपनी कंसंट्रेशन को बेहतर करें। किसी को भी ब्याज पर या उधार पैसे ना दें। शाम के समय में लोग आपसे मदद मांग सकते हैं। इस समय में आपको अपने आर्थिक पक्ष को मजबूत बनाए रखना है।
इस समय में किसी भी प्रकार से बड़े रिस्क आपको नहीं लेने चाहिए। बहुत बड़े बदलाव 11 तारीख शाम से 12 तारीख शाम तक आपको नहीं करने चाहिए। इन 24 घंटों में आपको विशेष सावधानी रखनी है। 11 तारीख शाम से 12 तारीख शाम तक का समय आपको परेशान कर सकता है। दोस्तों, बात करें 12 तारीख शाम के बाद के समय की, इस दिन दशमी तिथि रहेगी। शाम के समय में पुनर्वसु नक्षत्र चंद्रमा मिथुन राशि से गोचर करेंगे, बृहस्पति का नक्षत्र रहेगा। Vrishchik राशि वालों के मान सम्मान में इजाफा होगा, पारिवारिक वाद विवाद दूर होंगे, घर परिवार में सुख शांति कायम होगी, अचानक गुप्त धन की प्राप्ति हो सकती है। समय आपके लिए बहुत ज्यादा शुभ रहेगा। बात करें 13 तारीख रविवार की, इस दिन एकादशी तिथि रहेगी। दिन में पुनर्वसु नक्षत्र, सायंकाल में पुष्य नक्षत्र होगा। चंद्रमा कर्क राशि से गोचर करेंगे और दिन में बृहस्पति का नक्षत्र, सायंकाल में शनि का नक्षत्र रहने वाला है। जमीन जायदाद के मामलों में शुभ समाचार रविवार को मिल सकते हैं। निवेश से लाभ की प्राप्ति होगी, नए संबंध बनेंगे। हर प्रकार से यह समय आपको सुकून देने वाला है, आपके लाभ में वृद्धि करने वाला है। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।